Hello friends, welcome to my YouTube channel math education में आपका स्वागत है। आज हम reasoning के अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आए हैं। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं और आने वाली परीक्षाओं में पूछे जाने की पूरी संभावना। चलिए इन क्वेश्चनों को कैसे सॉल्व करते हैं जानते हैं आज की वीडियो में। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमारा सपोर्ट बना रहे। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। दिए गए विकल्पों में से लुप्त अंक ज्ञात कीजिए। मिसिंग नंबर क्वेश्चन है, हमें लुप्त अंक यहाँ पास ज्ञात करना है। तो देखिए हम क्वेश्चन कैसे देखेंगे, आपको पता चल गया होगा क्वेश्चन को हम नीचे साइड देखेंगे क्योंकि बड़ी संख्या हमें नीचे साइड दिख रही है। तो देखिए हम क्या करेंगे, जीरो तीन दो को क्या किया जाए कि यहाँ पास पैंतीस आए, उसी प्रकार हमें चार पाँच तीन को क्या किया जाए कि यहाँ पास दो सौ सोलह आ जाए। देखिए आपको जैसे पता लग रहा होगा कि यहाँ पास पैंतीस और यहाँ पास तीन और दो है। जीरो को क्या किया जाए, तीन और दो को ही देखेंगे तो पैंतीस बड़ी संख्या और यहाँ पास देखेंगे चार पाँच तीन है तो यहाँ पास दो सौ सोलह है। तो कैसे होगा, आप पता लगा लिए होंगे कि यहाँ पास स्क्वायर किया गया होगा। तो देखेंगे अगर स्क्वायर या क्यूब किया गया है तो कैसे किया गया है। देखेंगे अगर हम यहाँ पास मान लीजिए अगर इन सबका गुणा करके देखते हैं, मान लीजिए स्क्वायर नहीं कर रहे हैं तो शायद गुणे में आ जाए, तो तीन दूनी छः और छः छांगे छत्तीस, छत्तीस में मान लीजिए इसमें छः का गुणा खुद से कर रहे हैं, छः छांगे छत्तीस माइनस एक कर रहे हैं तो हमें पैंतीस मिल रहा है। तो इसी प्रकार हम इसमें सभी का गुणा करेंगे, मान लीजिए फिर छः माइनस कर छः खुद से छः का गुणा कर देंगे तो क्या दो सौ सोलह आएगा। देखते हैं चार पंचे बीस और बीस नहीं साठ, और साठ में अगर हम साठ में अगर छः का गुणा कर दें जिस जैसे उसमें किए हैं तो छः छः छांगे छत्तीस, तीन सौ साठ आ जा रहा है। तो हमें यहाँ पास दो सौ सोलह चाहिए, तो मतलब ये लॉजिक नहीं लग रहा है। स्क्वायर करके देख लेते हैं, तीन का स्क्वायर करेंगे, दो का स्क्वायर करेंगे, प्लस करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, तीन का स्क्वायर नौ, दो का स्क्वायर चार, तो नौ चार तेरह, हमें पैंतीस चाहिए। तो ध्यान से देखिएगा अब हम क्या करेंगे, यहाँ पास क्या करेंगे, तीन का क्यूब करके देखते हैं क्योंकि हमें इसके नज़दीक पहुंचना है। तीन का क्यूब करेंगे, दो का स्क्वायर करेंगे, तीन सॉरी दो का क्यूब करेंगे, दोनों का क्यूब करके देखते हैं। तीन का क्यूब कितना होगा, तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस, और यहाँ पास दो का क्यूब कितना होगा आठ, सत्ताईस में अगर हम आठ जोड़ देंगे तो कितना मिल जाएगा हमें, देखिए सत्ताईस में आठ जोड़ेंगे तो हमें क्या मिलेगा, आठ सात पंद्रह और दो एक तीन। देखिए यहाँ पास क्या मिल रहा है हमें, पैंतीस मिल रहा है। देखिए यहाँ पास हमें कितना चाहिए था, थर्टी फाइव, तो मतलब हमें क्या मिल रहा है, तो मान लीजिए यहाँ पास जीरो का जीरो का क्यूब और तीन का क्यूब और दो का क्यूब, तो इन सब का क्यूब करके प्लस करने पे हमें क्या मिल रहा है, थर्टी फाइव। मतलब जीरो क्यूब करेंगे तो जीरो ही आएगा, तीन का क्यूब करेंगे तो कितना आएगा सत्ताईस, तो और दो का क्यूब करेंगे तो हमें कितना मिलेगा आठ, आठ में सत्ताईस जोड़ देंगे तो हमें क्या मिलेगा पैंतीस। तो मतलब क्या लग रहा है लॉजिक, इन सब का जोड़ क्यूब करके जोड़ने आए। तो यहाँ पास इसी प्रकार हम देखेंगे दो का क्यूब करेंगे, एक का क्यूब करेंगे, छः का क्यूब करेंगे, तो यहाँ पास तो हम करेंगे पहले यहाँ पास सेटिस्फाइड हो जाए ये लॉजिक, फिर देखते हैं देखते हैं चार का क्यूब करने पे तो हमें क्या मिलेगा। इसी प्रकार हम पाँच का क्यूब करेंगे तो क्या मिलेगा, फिर यहाँ पास तीन का क्यूब करेंगे तो हमें क्या मिलेगा। देखिए चार का क्यूब करेंगे तो कितना होगा, चार चौको सोलह चौको चौंसठ, और यहाँ पास पाँच का क्यूब करेंगे तो पाँच पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, तीन का क्यूब करेंगे तो कितना आएगा, तीन चौका नौ त्रिक सत्ताईस। तो मतलब हमें क्या मिल रहा है, देखिए जोड़ लेते हैं इन सबको तो कितना आएगा, पाँच पाँच चार नौ, नौ सात नौ सात सोलह, यहाँ पास कितना आ रहा है सोलह, और यहाँ पास क्या आएगा छः दो आठ आठ दो दस, दस एक ग्यारह, यहाँ पास एक आया और यहाँ पास एक बचा तो यहाँ पास दो। देखिए हमें दो सौ सोलह यहाँ पास मिल रहा है, तो मतलब हमारा लॉजिक काम कर रहा है। इसी प्रकार हम देखेंगे कि यहाँ पास दो है, एक है, छः है, तो इसका भी क्यूब करके यहाँ पास हम देखेंगे दो का क्यूब करेंगे तो कितना आएगा, दो का क्यूब आएगा, दो का क्यूब आएगा आठ, एक का क्यूब करेंगे तो या स्क्वायर करेंगे कुछ करें वो एक ही रहेगा। यहाँ पास छः का क्यूब करेंगे तो कितना आएगा, छः छः छत्तीस छंगे दो सौ सोलह, दो सौ सोलह में एक जोड़ेंगे तो सत्रह आ जाएगा, और सत्रह में आठ जोड़ेंगे, दो सौ सत्रह में आठ जोड़ देंगे तो हमें क्या मिलेगा, सत्रह आठ सात पंद्रह, मतलब यहाँ पास क्या आएगा हमें दो सौ पच्चीस मिल गया। यहाँ पास हमें क्या मिल रही है, यहाँ पास वैल्यू क्या मिल रही है दो सौ पच्चीस। देखेंगे दो सौ पच्चीस किसी ऑप्शन में है क्या, देखेंगे ऑप्शन नंबर डी में, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाए। चलिए इसी प्रकार अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए देखें ध्यान से, ये भी मिसिंग नंबर से हमें क्वेश्चन मार्क किएगा वैल्यू फाइंड करने। तो देखिए इसको भी हमें नीचे साइड देखना है क्योंकि यहाँ पास एक सौ बीस और यहाँ पास बहत्तर है। तो देखिए इन तीनों संख्याओं को क्या किया जाए, तीन चार और पाँच को यहाँ पास बहत्तर है, जो उसी प्रकार पाँच सात और तीन को कुछ करके यहाँ पास एक सौ बीस लाना है। सेम वही लॉजिक लगा के यहाँ पास क्वेश्चन मार्क जगह इन चार ऑप्शनों में से कौन सी वैल्यू होगी वो हमें पता लगाना है। देखिए क्या करेंगे, बहत्तर है, तीन है, चार है, पाँच है, वही लॉजिक हम यहाँ पास लगा के देखते हैं। पिछले वाले जैसे में, पिछले वाली संख्या में, पिछले वाले क्वेश्चन में जैसे लगाए थे, स्क्वायर करके देख ले क्योंकि बहत्तर है, यहाँ पास तीन है, चार है, पाँच है, तो देखते हैं तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर कितना हो नौ, सोलह और ये पच्चीस, तो क्या पचहत्तर आएगा? नहीं, पच्चीस थे पचहत्तर हो, बहत्तर थे कि पच्चीस और यहाँ पास बहत्तर चाहिए, सॉरी पच्चीस, सोलह और कितना है नौ, तो यहाँ पास हमें स्क्वायर करने पे बहत्तर नहीं मिलेगा, तो क्यूब करेंगे तो क्या मिलेगा सत्ताईस, चार सोलह चौको चौंसठ, तो पहले ही ज़्यादा हो गया, पाँच पचपन पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस हो जाएगा। जोड़ने पे हमें क्यूब करने पे ये संख्या हमें नहीं मिल रही, मतलब पिछले वाले क्वेश्चन का लॉजिक इसमें नहीं लग रहा। तो अब हम क्या करेंगे, देखिए मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं, तीन गुणे चार करते हैं और चार गुणे पाँच, मतलब इन तीनों को आपस में मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करके देखते हैं, मतलब चार चार तीन बारह, बारह पंचे साठ, यहाँ पास हमें साठ मिला। यहाँ पास हमें कितना और चाहिए कि यहाँ पास बहत्तर आ जाए। साठ में अगर हम बारह प्लस कर दें, ध्यान से देखिएगा, इन तीनों को गुणा करने पे हमें क्या मिला, चार तीन बारह और बारह पंचे साठ, मतलब साठ मिला। साठ में अगर हम बारह प्लस कर दें खुद से तो हमें क्या मिल जाएगा, बहत्तर मिल जाएगा। ध्यान से देखिएगा यहाँ पास बहत्तर मिल जाएगा। इसी प्रकार क्या है, इसमें भी बारह खुद से प्लस करने पे हमें एक सौ बीस मिल रहा है। देखते हैं तीनों को गुणा करेंगे तो कितना आएगा, सात पना पैंतीस, पैंतीस तीन गुणा करके देख लेते हैं, हमें पैंतीस के तो वो पहाड़ा नहीं आता, तो पैंतीस गुणे पैंतीस गुणे तीन करते हैं तो क्या मिलेगा हमें, सात पाँच तीन पंद्रह और तीन त्रिका नौ, नौ एक दस, एक सौ पाँच। एक सौ पाँच में हम क्या बारह जोड़ेंगे तो हमें क्या मिलेगा, एक सौ बीस मिलेगा। देख लेते हैं, बारह जोड़ेंगे तो बारह पाँच सत्रह, एक सौ सत्रह ही हो रहा है। यहाँ पास हमें एक सौ बीस चाहिए, तो मतलब हमारा लॉजिक ये नहीं लग रहा। यहाँ पास हमें इस संख्या में बारह इसी, इसी रो में हमें कहीं ना कहीं से ढूंढना पड़ेगा। तो देखिए, देखिए क्या करेंगे, इन तीनों को गुणा करने पे तो हमें क्या मिला साठ। अब हमें बारह कहाँ से मिले, ध्यान से देखिए यहाँ पास तीन चार और पाँच को जोड़ेंगे तो क्या बारह मिल जाएगा, बारह मिल जाएगा। देखिए इन तीन संख्याओं को गुणा करने, एक बार गुणा किए तो हमें क्या मिला साठ, एक बार प्लस कर लेते हैं इनको तो क्या मिलेगा, देखिए तीन के बाद चार, चार तीन सात, सात पाँच बारह, मतलब हमें एक बार इनका गुणा करना है, एक बार इनको जोड़ना है और दोनों को ऐड कर देना है, तो हमें क्या मिल जाएगा बहत्तर, यहाँ पास की वैल्यू मिल जाएगी। एक बार तीनों को गुणा करें तो हमें साठ मिला, एक बार तीनों को जोड़ें तो हमें क्या मिला बारह, और साठ और बारह को जोड़ दिए तो हमें क्या मिल गया बहत्तर। तो यही लॉजिक इसमें लगा के देखते हैं, पाँच सात पैंतीस का गुणा किए तो हमें क्या मिला एक सौ पाँच, इन सबको जोड़ते हैं तो कितना मिलेगा हमें देखते हैं, सात पाँच बारह, बारह तीन बारह तीन पंद्रह, पंद्रह जोड़ेंगे यहाँ पास देखिए पंद्रह, तो एक सौ पाँच पंद्रह जोड़ेंगे तो हमें एक सौ बीस मिल जाएगा ऑलरेडी। तो यहाँ पास की वैल्यू हमें क्या मिल रही है एक सौ बीस। तो यही लॉजिक इसमें लगा के देखते हैं हमें क्या मिलेगा। यहाँ पास देखते हैं ग्यारह आठ गुणे ग्यारह और गुणे दो करते हैं, आठ गुणे ग्यारह करेंगे तो ग्यारह आठ अट्ठासी, अट्ठासी में दो का गुणा कर लेंगे तो हमें क्या मिलेगा अट्ठासी में अगर हम दो का गुणा करेंगे देख लेते हैं, आठ दूनी सोलह और आठ दूनी सोलह एक सत्रह, एक सौ छिहत्तर मिलेगा। एक सौ छिहत्तर में हम आठ ग्यारह और दो जोड़ लेते हैं तो आठ दो दस और ग्यारह इक्कीस, मतलब इक्कीस। एक सौ छिहत्तर में इक्कीस जोड़ेंगे तो हमें क्या मिलेगा, देखिए एक सौ छिहत्तर में एक सौ छिहत्तर में हम इक्कीस जोड़ देंगे तो हमें क्या मिलेगा, छः एक सात, छः एक सात और सात दो नौ और एक, एक सौ संतानवे मिल रहा है। यहाँ पास वैल्यू में क्या मिल रही है, एक सौ संतानवे। यहाँ पास वैल्यू क्या होगी, एक सौ संतानवे। एक सौ संतानवे देखेंगे किस ऑप्शन, ऑप्शन नंबर डी में, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। एकदम सिंपल क्वेश्चन था। इसी प्रकार अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या, अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिए गए प्रश्न में से संबंधित संख्या चुनिए। नंबर एंड लॉजिक क्वेश्चन में बताना है दो सौ छप्पन के रिलेशन जिस प्रकार पैंसठ सौ, उसी प्रकार बताना दो सौ छियालीस के रिलेशन क्वेश्चन मार्क जाएगा कौन सी वैल्यू होगी। आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पास दो बड़ी संख्या और यहाँ पास छोटी संख्या, तो या तो डिवाइड किया गया होगा मतलब भाग किया गया होगा, या तो कुछ तीनों संख्याओं का लॉजिक सेट करके यहाँ पास पैंसठ लाया गया होगा, या स्क्वायर क्यूब किया गया होगा, कुछ ना कुछ तो यहाँ पास लॉजिक लगा होगा। तो यहाँ पास देखेंगे दो सौ चौंसठ, यहाँ पास दो सौ छप्पन से पैंसठ बनाना है और यहाँ पास दो सौ छियालीस से इन चार ऑप्शनों में से कौन सी वैल्यू यहाँ पास की होगी वो बताना है। देखिए क्या करेंगे, इसका रिलेशन कैसे है इससे देखेंगे। अगर हमारे पास दो सौ छप्पन क्या है, दो सौ छप्पन किसी के स्क्वायर है, पर ये देखिएगा ये किसी मतलब ये स्क्वायर है या, या ये किसी के स्क्वायर नहीं मिल, मिल रहा है हमें। पर यहाँ पास पैंसठ क्या, अगर हम चार का स्क्वायर करके सॉरी चार का क्यूब करके मान लीजिए सोलह सोलह चौको चौंसठ होगा, देखिए नहीं को चार का स्क्वायर चार का क्यूब करेंगे, चार चौको सोलह चौको चौंसठ, चौंसठ में एक प्लस कर दे तो हमें क्या मिल जाएगा पैंसठ। देखिए यहाँ पास पैंसठ मिल जाएगा, पर यहाँ पास कोई लॉजिक लग रहा है क्या, दो सौ छप्पन किसके स्क्वायर होता है, बारह पर हम एक सौ चालीस और सोलह, सोलह, सोलह का स्क्वायर शायद होता है, सोलह छः छांगे छत्तीस, छः छांगे छत्तीस और देख लेते हैं इसका सोलह का स्क्वायर होता है क्या दो सौ छप्पन, सोलह सोलह छः छियानवे, छः और नौ, सोलह कम सोलह नौ पच्चीस, ये होता है सोलह का स्क्वायर। सोलह का स्क्वायर मतलब सोलह का स्क्वायर ये है, फिर ये चार का स्क्वायर है, तो इसमें चार का डिवाइड कर दें तो हमें ये लॉजिक मिल रहा है कि सोलह का स्क्वायर है दो सौ छप्पन, चार का क्यूब है, ये चार का क्यूब है प्लस वन है, तो क्या ये किसी का स्क्वायर है, ये तो किसी के स्क्वायर ही क्यूब ही नहीं, ये नया स्क्वायर है। तो हम यहाँ पास कौन सा लॉजिक लगाएं, तो हमें ये लॉजिक काम नहीं करेगा। तो अब हम ध्यान से देखेंगे दो सौ छप्पन किन डिजिट से मिलकर बना है, दो पाँच और छः को, तो क्या करेंगे दो पाँच छः को अगर दो प्लस पाँच प्लस छः करेंगे तो हमें पैंसठ तो मिलेगा नहीं, तो हम दूसरे तरीके से देखेंगे। ध्यान से देखिए यहाँ पास छप्पन है, अगर छप्पन को पाँच के रूप में लिख दें, इसी प्रकार यहाँ पास छियालीस है तो इसको चौंसठ के रूप में लिख दें, तो हमें चौंसठ तो ऑप्शन में भी है, दो को हटा दें, दोनों को कॉमन ले लेते हैं इसमें, तो यहाँ पास हमें चौंसठ मिल जा रहा है, पर ये कोई लॉजिक नहीं हुआ। मान लीजिए आंसर नहीं मिल रहा है, यहाँ पास देखेंगे छप्पन है, जैसे यहाँ पास छप्पन को उल्टा करके लिख देते हैं छः पाँच तो पैंसठ मिल गए। इसी प्रकार छियालीस को छः चार लिख देते हैं तो हमें चौंसठ मिल गया, मतलब हमें चौंसठ यहाँ पास मिल भी रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाना चाहिए। इसी प्रकार हम देखेंगे, मान लीजिए इस ये लॉजिक नहीं है, इसी प्रकार हम देखते हैं इसका लॉजिक क्या है, तो देखेंगे दो है, दो का स्क्वायर करेंगे, पाँच है, पाँच का स्क्वायर करेंगे, छः है, छः का स्क्वायर करेंगे, तो दो का स्क्वायर कितना होगा चार, पाँच का स्क्वायर कितना होगा पच्चीस और छत्तीस इसका तो कितना होगा पच्चीस चार उनतीस छत्तीस जोड़ेंगे तो कितना मिल जाएगा हमें सिक्सटी फाइव। देखिए पच्चीस चार उनतीस छत्तीस और उनतीस जोड़ लेते हैं तो नौ छः पंद्रह और यहाँ पास तीन दो पाँच एक छः पैंसठ हमें मिल जा रहा है। ये लॉजिक काम हमारा कर रहा है। तो यही लॉजिक इसमें लगाएंगे, क्या करेंगे, दो चार छः को क्या करेंगे डिजिट के रूप में देखें, दो का स्क्वायर करेंगे प्लस चार का स्क्वायर करेंगे प्लस छः का स्क्वायर करेंगे, छः का स्क्वायर, तो दो का स्क्वायर कितना होगा चार, छः, चार का स्क्वायर कितना होगा सोलह, सोलह का स्क्वायर करेंगे तो हमें क्या मिलेगा छत्तीस, तो सोलह चार बीस और छत्तीस, बीस और छत्तीस जोड़ेंगे तो हमें क्या मिलेगा छप्पन। यहाँ पास की वैल्यू हमें क्या मिलेगी छप्पन। देखिए यहाँ पास की, यहाँ पास का आंसर क्या होगा छप्पन। छप्पन क्या है यहाँ पास सिक्सटी, सॉरी फिफ्टी सिक्स किसमें ऑप्शन नंबर ए में, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसी प्रकार हम अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या देखेंगे, चौंसठ का रिलेशन जिस प्रकार चौवन से उसी प्रकार बताना बहत्तर का रिलेशन क्वेश्चन मार्क जगह कौन सी वैल्यू होगी इन चार ऑप्शन में से। देखिए क्या करेंगे, चौंसठ क्या है चार का क्यूब है, चार चौको सोलह चौको चौंसठ, पर ये क्या है ये किसी का नहीं है। मान लीजिए सात के स्क्वायर करके, मान लीजिए सात के स्क्वायर सात सौ उनचास प्लस पाँच जोड़ देते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा चौवन मिल जाएगा। पर ये बहत्तर किसी का स्क्वायर ही नहीं है, यहाँ पास तो स्क्वायर मिल रहा है, क्यूब मिल रहा है, पर यहाँ पास कोई स्क्वायर ही नहीं मिल रहा है, तो हमारा ये लॉजिक काम नहीं करेगा। अब ध्यान से देखिए यहाँ पास चौंसठ क्या है, यहाँ पास चौवन क्या है। ध्यान से देखिए चौवन छः और चार को अगर हम जोड़ेंगे, छः और चार को अगर हम जोड़ेंगे तो कितना मिलेगा छः चार दस, और यहाँ पास देखिए पाँच और चार को जोड़ेंगे तो हमें क्या मिलेगा नौ। इन दोनों के बीच का अंतर कितना माइनस एक। इसी प्रकार हम इन, इन ऑप्शन में ढूंढ लेंगे कि सात और दो को जोड़ेंगे तो कितना आएगा नौ, तो वो ऑप्शन माइनस एक होगा जिसमें हम ढूंढेंगे कि यहाँ पास इस यहाँ पास की संख्या वो, वो होगी जिनकी दोनों डिजिट को जोड़ने पे हमें आठ मिलना चाहिए, क्योंकि यहाँ पास इसको जोड़ने पे दस मिला, इसको जोड़ने पे नौ मिला, तो माइनस एक का डिफरेंस है। इसी प्रकार हम इसमें देखेंगे पाँच छः, पहला ऑप्शन देखेंगे छः पाँच ग्यारह, ये तो नहीं होगा, पाँच तीन आठ तिरपन हो सकता है। यहाँ पास की वैल्यू क्या होगी फिफ्टी थ्री। देखिए यहाँ पास तीन सात दो नौ और पाँच तीन आठ, डिफरेंस कितना का माइनस एक का। यहाँ पास भी देखेंगे क्या है दस और नौ, माइनस एक का डिफरेंस, तो हमारा लॉजिक क्या सेट हो रहा है माइनस एक का डिफरेंस। तो यहाँ पास की वैल्यू क्या हो गई fifty three, option number B सही राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर होगा। तो आई होप क्वेश्चन भी आपको अच्छे समझ में आया होगा और आपके एग्जाम में आएगा तो आप आसानी से सॉल्व करेंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि।